खबर समझगत में आपका सवागत हैं मैं हूँ जितेंद्र जैन आईए नजर डालते हैं आज के कुछ मुख्य खबरों तब उन्होंने अपने बच्चों को ज्याद से ज्यादा सीवा में भड़ती किया उन्होंने का कि आज के यूवा भी देश की सिवा करना चूआते हैं इसलिव अगनी भी ज्वाइन कर रहे हैं और आज नहीं इसका चार साल बाद सब को रिजल्ट समझ में आएगा कोई नई बात नहीं है hybrid war का मतलब है conventional war plus unconventional war plus asymmetries हर dimension asymmetries का मतलब financial asymmetry, technological asymmetry, मतलब किसी भी देश के साथ उनका ज्यादा हुचाए हमारा कम है तो वो भी एक threat का माध्यम बन जाता है इसे बहुत सारे threats आजकल बन गए और अगर आप Gaza war और बाकी सब जगे पर थोड़ा सा ध्यान दे रहे हैं तो आप देखेंगे कि इतने नए पहलू खुल गये हैं इतनी जादा technology आ गई है कि अगर हमारा सैनिक भारत भारत या सैनिक उस काबिल नहीं होगा कि इस नए technology को न नहीं बोलूँगा आप सब जानते हैं कि हमको किस देश पर ज्यादा ध्यान रखना है और क्या करना है हमारे पास borders बहुत लंबे हैं और खत्रा भी दो-दो तरफ से बहुत जादा आप सबने कार्गल वार के बारे में सुदा कार्गल वार का जिक्र में इसलिए कर रहा हू क्योंकि इसका अगनी बीर से और अगनी पज स्कीम से बहुत नजदी की तालग है कार्गल वार एक तरश से वाटर्षेड है भारत के सैने के इतिहास में और क्यों वाटर्षेड है वो इसलिए क्योंकि एक बहुत बड़ा review हुआ कार्गल वार के बाद जिसमें ऐदनीकरण के लिए भारत्य सेनाओं को बोला गया और यह रेकमेंडेशन भारत्य सेनाओं नहीं दिया था जिसको गुश्कुत मवाणा और अधनीकरण को मंजूर किया पिछले 20 साल से यहां आधनीकरण चलो ऑर्गनाइज़ेशन रिविव हुए थेट्राइजेशन हुआ टीट्स टू टेल मतलब सपोर्ट एजन्सीज कम हुई लड़ने वाली शंता को बढ़ाई गई एक्ट्विक्ट्मेंट टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग हर डिपार्ट्मेंट में बहुत तब्दीली हुई है और बदलाव आया दूसरा हिस्सा जो है जो होना है कि इस आधुनिक सेनाओं को इस्तिमाल करने के उसके लाइब मटीरियल होना चाहिए तो एंट्री सिस्टम को बदली करने की कोशिस की गई ऑफिसर्स की एंट्री के ऊपर काफी बहस हुई है चर्चा हुई है उसमें छोटी मुटी बदली हु ताकि आधुनिक यूग के लिए कांटिनेंटल फोर्स के लिए थेटर में लड़ने वाली सेना के लिए हम अपनी सेना को तयार कर सके और उसके लाइब मटीरियल हमारी सेनाओं में आए ऐसा गवर्मेंट मानती है और ऐसा हम भी मानती है इसके लिए हुनको चाहिए डिसिप्लन और बेस्ट कापैसिटी जब मैं वर्ड यूज करता हूँ कापैसिटी कापैसिटी और केपबिलिटी में फरक है केपबिलिटी एक इनसान की केपबिलिटी है जबकि कापैसिटी एक नेटवर्किंग अबिलिटी है उसी इनसान की जबकि यो बहुत सारी खूब है और यह समझ लीजिए कि 40 साल से उपर के लोग जो होते हैं और ज्यादा सूपर हाई ऑल्टिट्यूड यानि 12000 से उपर के इलाके में जब जाते हैं तो उनको बेमार होने की चांसे ज्यादा है यह नजर आया था और इसकी वज़े से यह सब रिव्यू हुआ है कुछ बातें जो फैली हुई है सोशल मीडिया में खास तौर पर मास मीडिया में बहुत कम है वो है कि सेलेक्शन क्राइटीरिया बदली हो गया सेलेक्शन क्राइटीरिया में कोई बदली नहीं है सेलेक्शन क्राइटीरिया उतनी ही स्ट्रॉंग है जितनी पहले थी लेकिन फ और ज्यादा अच्छी है क्योंकि इनकी काबियतें बहुत हैं कुछ एडवांटेजिस जो कि खाली एक शब्दों में मैं आपको बयान करदू आप सब जानते हैं कोई नई बात नहीं है जैसे कि अफसरों में हैं एक रेगुलर स्ट्रीम है एक शौट सर्विस वैसा ही जीजों को सीखते हैं और बाहर जाके अपने और काम करते हैं ऐसे मेरे पास कई उधारण है निजी तोर पर जबकि मैंने यंग लोगों से बात किया है और देखा है और वो चाहते हैं कि वो सेना में रहें लेकिन वो ये भी चाहते हैं कि हम सेना को छोड़कर जैसे ही हमारा इस वाद में आप एक चीज़ को देखेगा, आज की तारिख में तो ये 25% लोग रिटेन होंगे, लेकिन 6-7 साल के अंदर नेरली 60% सेना में अगनी पत के थुरू आए हुए बच्चे और रेक्रूट और सोल्जर्स, वो सारे 60% टेनबिलिटी जो है इन सोल्जर्स की पर कुछ समय पहले एक गाउ में था मैं इदरी, नजदीक में, कुछ बच्चों से मेरी बात चल रही थी, कि क्या करोगे, क्या बनोगे, इस तरह की बात सी, अब ये सब लोग थे जो कि अभी बिये प्रोग्राम जॉइन ही किया था, यानि बार्वी करके अगली सिक्षा ले र बच्चे थे, अब कंफ्यूजन क्यों है, माता पिता अभी भी सक्षम है, खेती समालने के लिए, बच्चे को खेती हान्डोवर नहीं हो रही, अब वो करे तो क्या करे, एक सोशल डायलमा चल रहा है, ज्यादर तर लोग कोई दुकान लगा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, चोटी-चोटी बाते और गुम्रा घूम रहे हैं, मेरा ख्याम ये स्कीम बहुत अच्छी स्कीम है, इसको समय देना चाहिए, ताकि इस तरीके बच्चों को आप्शन मिले, ताकि वो सेनाओं के अंदर जाएं, कुछ अच्छी चीज़ें सीखें, स्किल लेवल उंचा करें और जब बाहर आएं, तो वही काम को देखते हुए, वो कोई नया काम कर सकें, ये उनकी मर्जे के उपर हैं, और ये आपको मालूमी है, कि जो 25% retention है, वो सिरुफ वॉलेंटियर्स का retention है, nation building, एक हम लोगों का मानना ये भी रहा है, मेरा ये मानना बहुत पहले से रहा है, कि जब इस तरीके के बच्चे बाहर जाएंगे, तो हर dimension में इनका contribution होता है, और इनका example, इनका discipline, इनके तरीके देख करके, शायद और लोगों में भी motivation होता है, ऐसा मेरा मानना है, employability बढ़ेगी इन लोगों की, ये गलत धारणा है कि इनकी employability चार साल के बाद क्या होगी, मेरा ख्याल इतनी चीज़ें ये सीख जाएंगे, कि इनकी employability बढ़ेगी, और कुछ comments हैसे भी मैंने पड़े हैं, जिसमें कि दो तरह के group हो जाएंगे, एक पुराना सैनिक, एक नया सैनिक अगनी ही, मेरा ख्याल जो हमको बात समझनी चाहिए, कि जब दोनों मिलेंगे तो दोनों की best qualities, इतना तो भरोसा करिए एक सैना की leadership में, कि दोनों की best qualities को संग चालेंज में आते हैं, leadership के लिए बहुत challenge है कि नए और पुराने तरीके से आए हुए लोगों को संगठित करना, एक दीसरे पर भरोसा डालना, camaraderie बढ़ाना, ये उनके लिए challenge है, I am sure कि इसको ये लोग करनेंगे, दूसरा है fear, और यही एक जगे है जहां पर मेरे को आप लोगों से खास दोर पर बात करनी है, कि जो ब्रहमत करने वाली बातें सोशल मीडिया में घूम रही है, वो एक fear पैदा कर रही है, इन नए अगनी वीरों के दिमाग में, कि हमारा चार साल के बाद क्या होगा, ऐसा करके बहुत लोग कह रहे हैं, मैं ये कहना चाहता हूँ, कि गवर्मेंट इस बात पर, और हम लोगों ने देखा है, क्योंकि पॉलिसीज पढ़ी हैं, धिर्ट संकल्प है, कि इनका पूरा पूरा जो है, usefulness देश के लिए कहीं न कहीं इनको employment दे करके होगी, और कई organizations ने commitment दे दी हैं, और मेरा खाल, already ये 75-80% पे पहुचा हुआ है, और 158 organizations और हैं, जिन्होंने commitment दी हैं, जो कह रहे हैं कि अगनी वीरों को हम, आप अगर दिल्ली से आगरा, ऐसे सटकों में जब हम इसे आते जाते थे तो देखते थे, हज्जारों की संख्या में बच्चे दोड़ रहे हैं, exercise कर रहे हैं, एक उत्सा है कि हम सेना में कि वो उत्सा तो नीचे लेवल पर बढ़ा है, लेकिन आपकी बात है कि इनका contribution जो अगनी वीर आगये हैं, कितना है सेना, प्रिमिचौर है थोड़ा हमको यह कहना, क्योंकि अभी तो दो ही साल हुए हैं, दो साल में से एक साल तो उनकी ट्रेनिंग का ही था च्छे महीना, अभी अभी आए हैं, अभी चले हैं, धीरे धीरे उनको experience की line पर लाया जा रहा है और हो रहे हैं, और मुझे यकीन है जो मैंने कुछ अफसरों से बात करी इधर पर आने से पहले, जो मैंने बात करी young officers के साथ में, कि वही तुम्हें क्या लगता है, तो उनके साल सीधा सीध ये है, कि लड़के बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे soldiers बनेंगे, जैसे जैसे experience हो जाएंगे, उनके पास काबियत बहुत तगडी में आईगी, और ये लोग चीजों को बहुत जल्दी pick up करते हैं, मतलब इन में ये नहीं है, कि अराम से चल रहा है, सब कुछ धीरे धी जैनिक बनेंगे, और भारतिय सेना को इससे लाभी होगा, कम नहीं होगा, और पांच-छे साल के बाद देखिए, तो फर्स्ट इंडक्शन है, जो अभी चार साल चलेगा, उसके बाद हर साल इंडक्शन होते ही चला जा रहा है, छे साथ साल के अंदर आप इस परिवर्तन क को देखें, ऐसा मैं मानता हूँ, वो 20 साल इसको लाहिन में लाने में लगा है, हर चीज को करने में लगा है, वो 20 साल, इसलिए मैं कारगल को मैं एक वाटरशेट मानता हूँ पर्सनल तोर पे, क्योंकि उसी के बाद यह सब को शुरू हुआ, और मेरे को यकीन है कि यह आग को एड्रेस करने के लिए कानून बनेंगे, तरीके बनेंगे, सिस्टम बनेगा, ऐसी कोई बात नहीं है, बनेगा, इस बात पर आपको भरोसा होना चाहिए, यह गाव्मेंट, हमारी ब्योराकरसी और सेना की जो अंग है, यह सारे इस बात से वाकिफ हैं कि क्या हो रहा है, क कि यानी हो रहा, क्या होना चाहिए, कैसे नहीं होना चाहिए, बहुत सारे study thinking tanks हैं दिल्ली में, बाहर, जिसका योगदान उनके पास आता है, बहुत सारे research हो रहे हैं, बहुत सारे studies हो रहे हैं, दोनों study research में फरक है, आप सब जानते हैं, तो सब कुछ हो रहा है, लेकिन थो बन जाएंगे और ऐसा कुछ हो जाएंगे ऐसा मैंनिग भाग।